तो हलो एवर्रीवन स्वागत है आपका मेरे पोड कास्ट में ने में बात करनेरे औरOTT करने वाले हैं दुबारा से बाज व्लोग की तो बाज व्लोग की क्या बात करने वाले क्पोट है उनकी जीजा जिनका नाम गोरभ है हाहा वही जो मतलब कि उनकी सिस्टर है सुहानी उनके पती उनका एक्चुली कभी अभी वीडियो आया और बहुत ज्यादा मतलब हैरान परिशान कर देने वाला वीडियो था जिसमें वो बिल्कुल साफ साफ जो है अपने साले बाजा व्लोग के उपर एक ये कहले जिए फ्रोड का टै लेकिन जो कहना एक शोट फोर्म में बताने वाली जीज़ वो ये थी कि भाई कोई गनपती नाम से कोई व्लोगर है जिसके आठ से दस हजार सब्सक्राइबर हैं तो उसका कहना ये है कि भाई वो जो है ना उसने बाजा व्लोग से बात की थी कि मेरे सब्सक्राइबर वादो मेरा चैनल ग्रो नी कर रहा तो बाजा व्लोग ने क्या कहा कि ठीक है भाई मैं करवा देता हूं और मैं 50,000 रुपे लूँगा तेरा चैनल जो है ग्रो करवा दूँगा तेरे सब्सक्राइबर बढ़वा दूँगा अब देखें यहां पे सबको पता है ना लालच में क्या ही जाता है तो उस भाई साब ने जो है ना उस पर विश्वास करके उसको 50,000 रुपे कैश दे दिए अब सबसे बड़ी सोचने वाली बात यह है कि जैसे के सुहानी के पती ने बताया कि आज के टाइम में फोन पे हो गया पे टीम हो गया गूगल पे हो गया यह ची क्या कि बाई में यह जो है यह सब होते हुए भी इन्होंने क्या किया मेरे पास यह एपलिकेशन नहीं है तो तुमुझे काम कर की कैश देदे तो इसने चैंनल के लिए तो उसने उसे 50,000 रुपे ले लिये और उसको कर दिया ब्लोग अच्छा ब्लोग कर दिया उसको हर जगे से ब्लोग कर दिया जब जो यह गणपथी व्लोग है यह जब इनके घर जाते थे कि घर का एडर्स तो पता ही था क्योंकि यह साथ वाले गाउं बहन की शादी है उसके गहन गहना जेवर ये सब चीजे मुझे बनानी है तो मैं इसलिए तरह से 50,000 पर ले रहा हूं और ताकि जो है न मैं तेरा काम भी कर दूँगा और उसके बाद जो है बहन की शादी भी कर दूँगा तो अब देखिए कि उसकी बहन की शादी की रिल्स तो हमने उसे बुलाया और उसकी शादी कर दी तो सबसे बड़ी गलती तो इन्होंने खुद की कि अपनी बहन की शादी इन्होंने क्यों करवाई ठीक है दूसरी बात ये कि भाई ये इलजाम लगाते रहते हैं बार बार की ये नाबालिक है अब मैं केस करूँगा तो किस ची आसी गालियां तक सुना रहे थे आज की वीडियो में और बोल रहे थे कि जा तुझे हमारे नाम से व्यूज कमाने यह तुझे बीख में हमने अपना नाम दिया ठीक है उदर से बाजा का कहना ये है कि वहाई ये मेरा नाम लेके जो है पॉपुलर हो रहे हैं अब समझ नहा बनाम करने में अपने माबाप को बनाम करने में बहुत लंबी चोड़ी वैब सीरिस बना दी है अरे भई लोगों का तो ये तक कहने कि Khan पैट्रोल पैपिसोड आते हैं किसी दिन मुझे लगता कि एपिसोड तक बना देंगे इतना तो किसी निकाला ओगा जितना कि इस बाजा व्लोग ने निकाल लिए अपनी भेहन को बदनाम करके इंस्टाक्राम पर ना जाने इसने कितनी ही एक मिनट के 15 वीडियो बना दिया उ यहां पे फेमस होने के लिए या मैं वाइरल होने के लिए सब चीज़ें नहीं कर रहा तो जितना तुने पंदरा वीडियो बनाके पैसा कमाया है तु ऐसा यूट्यूब पे एक पूरी वीडियो बनाके क्यों नहीं डाल दी पहली बात तो यह और दूसरी बात यह कि बहन के गंदे गंदे इलजाम लगाना कि वह घर से भाग गई थी कोई भाई भी अपनी बहन के बारे में इतना गंदा कभी भी नहीं बोलेगा ठीक है बहन जो होती ने घर की इज़त बोला जाता है जिस तरीके से इसने अपने बहन की इज़त को सोशल मीडिया पे उच्छाला है म अपने घर को बेच के जो है ना अपने घर की इजद को बेच के आप लोग यहां से डोलर कमालो यह सब चीज़े सिका रहे हो यह तुम लोग अब देखिए बाजा व्लोग भी जो है ना लपेटे में आ चुका है बाजा ने सोचा था शायद उनके पास ऐसा कुछ भी नहीं हो अब भी नहीं मानती ठीक है जब तक लोगों के सामने कोई ऐसा प्रूफ ना आ जाए ठीक है प्रूफ तो देखो इन्होंने भी नहीं दिखाया सुहानी के पती ने भी तो इनके बाद पर भी विश्वास करना जो है ना मतलब जाइज नहीं है जल्दी से नहीं कर सकते और जैसे कि उसने क्या किया था जब उसकी इंस्टागराम और वटसप पे जो चैट हुई थी न वो चैट तक उसने डिलीट कर दी अरे लेकिन ठीक है बाज़ा ने तो डिलीट में लिया है मतलब कि बाकी के जो बहन हैं जो बहनोई हैं सभी को बोल दिया कि भाई यह सब गदार हैं यह सब मिले हुए थे और मुझे जो है घर से इंसान हो तो शायद वो जो इने इस तरीके के रेल्स या घर की जो बेज़ती कर रहे हैं वो सब बनाना बंद कर दे लेकिन इनको कोई फरक नहीं पड़ता लोग क्या लिख रहे हैं लोग पता नहीं बोल रहे हैं अनसब्सक्राइब कर दो लोग बोल रहे हैं कि हम तेरी लेकिन बीवी के लिए इनके मूँ से शब तक नहीं निकला लोग इतने कमेंट कर रहे हैं पूछा मत मैं नेक्स वीडियो में आपको इनकी बीवी के लिए भी बताऊंगे काफी कुछ मतलब की चो खाने वाले खुलासे लोगों ने किये हैं कमेंट के जरिया उसमें कितना सच है कितना नहीं है बिल्कुल भी नहीं पता मुझे भी और अगर आप लोगों को भी कुछ पता हो तो प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताना और यह भी बताना कि आप लोगों को क्या लगता है कि यह जो कॉंट्रोवर्सी अभी भाई बहन की चल रही है यह फेक है यह और फॉर सिरफ इने पैसा चाहिए इसलिए हरकत कर रहे हैं तो गाइस आप लोगों की जो भी राय हो कमेंट के जरीए मुझे जरूर बताना और अगर आपको यह पोड़कास्ट पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जो है सब्सक्राइब कीजिएगा और बैल आइकन को हाँ प्रेस करना बिल्कुल न भूलना सो बबाई मैं मिलती हूं आपसे एक न्यू पोड़कास्ट में तब तक के लिए बाई